नमस्कार दोस्तों, I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं core doa के बारे में। एंड गाइस core doa को लेके बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आ चुके हैं जो आज हम इस वाली वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। और उसके साथ साथ आप सभी को पता होगा अभी के टाइम में ट्विटर पे satoshi कॉन्शियस करके और core doa करके ट्रेंड कर रहा है और बहुत ज़्यादा रिट्वीट्स हो रहे हैं। अभी के टाइम में ट्विटर पे दो जगह एज अ ट्रेंडिंग पे बना हुआ है। उसके साथ बहुत सारे इसके अपकमिंग प्रोजेक्ट्स भी आने वाले हैं। आप सभी को पता होगा एयर ड्रॉप्स जो कि 8 फरवरी को लॉन्च होने जा रहा है और बहुत सारी चीज़ें मतलब इसकी डिपॉजिटरीज को लेके, इसके ट्रेडिंग को लेके update आ चुका है जो आज हम इस वाली वीडियो के अंदर डिस्कस करने जा रहे हैं। सो दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करें। और एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लें। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गाइस बात करें Huobi to open spot and green trading for core DAO pair with USDT. तो यहाँ पे Huobi global as a open कर रहा है एक ट्रेडिंग फीचर को जो कि core doa के लिए, वो भी यूएस डॉलर्स के अंदर। According to the recent announcement from Huobi Global Exchange, Core DAO USDT green trading and trading spot with both begin on February 8। यहाँ पे जो ह्यूबिक ग्लोबल एक्सचेंज है और उसने एक प्रॉपर अनाउंसमेंट कर चुका है, जो ट्रेडिंग फीचर्स हैं वो दोनों चीज़ें स्टार्ट होने वाली है 8 फरवरी से, और उसके 8 फरवरी को एयर ड्रॉप्स भी आपको देखने को मिलने वाले हैं। एंड गाइस यहाँ बताया जा रहा है the platform had previously stated that it will list the token and keep an eye on the order book to see if any orders are outside of the range of 90% to 110% at which point trading would be suspended to prevent slippage. तो यहाँ पे एज अ 90 टू 110% के बीच में जो ऑर्डर बुक के बारे में बताया जा रहा है, तो यहाँ पे ट्रेडिंग करते टाइम यहाँ पे सस्पेंडेड हुआ है मोस्टली। तो वहाँ पे इस चीज़ को लेके बताया जा रहा है जो ह्यूबिक होने वाला है, ह्यूबिक ग्लोबल जो core के साथ स्पॉट ट्रेडिंग स्टार्ट करने वाला है, वहाँ पे आपको बहुत सारी फीचर्स देखने को मिलेंगे और वहाँ पे आपको प्रॉब्लम्स देखने को नहीं मिलेगी। और जो नेक्स्ट चीज़ बताया जा रहा है, जब भी आपका ऑर्डर के अंदर एज अ 90 टू 110 के आसपास लास्ट प्राइस देखने को मिलेगा तो वहाँ पे all new market orders place for buying and selling will be cancelled automatically. जैसे ही 90 टू 10 के आसपास इसके लास्ट प्राइस देखने को मिलेगा और जैसे ही नई मार्केट ऑर्डर के प्लेस करने के लिए आएगी, चाहे बाय करने के लिए आए चाहे सेल करने के लिए आए, उस टाइम पे वो ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा। To prevent slippage please ensure that you have done sufficient risk assessment. तो यहाँ पे एक फ़ायदा आपको ये मिलेगा, जितना आप रिस्क बियर करना चाहते हो उतना वहाँ पे आपके लिए रिस्क रहेगा बेसिकली, और जैसे ही उससे एक्सटेंड करेगा वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे आपका कैंसिल ऑटोमेटिकली हो जाएगा। तो यहाँ पे एक बेस्ट चीज़ देखने को मिली है। एंड, uh, Listed tokens as they are often subject to high price volatility. तो यहाँ पे जो इसके हाई प्राइस वॉलेटिलिटी के बारे में बात किया जा रहा है, और जैसा कि आप सभी को पता है जो इसका as a annual rate of percentage जो होता है अभी के टाइम में core डायो का, आप सभी लोग पूछते हो कि ये फिक्स क्यों नहीं किया गया है, ठीक है। और इसके अंदर ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ बनी हुई है कि डेली कितनी ट्रांजैक्शन हो रही है, कितना वॉल्यूम है, उन सभी चीज़ों पे एक्यूरेट परसेंटेज निकलता है, इसीलिए कभी ये ज़्यादा होता है कभी ये कम होता है, ठीक है। यहाँ पे एक ब्रेकिंग न्यूज़ आई है जहाँ पे बताया जा रहा है जो बीएनबी चैन है उसने एक अनाउंसमेंट रिलीज़ किया है जहाँ पे ग्रीनफील्ड वाइट पेपर के थ्रू जो core डेवलपर की टीम है अभी वर्क कर रही है ए डब्ल्यू एस क्लाउड के साथ, नॉट रियल के साथ and block domain H Q के साथ। और ये एक B N B greenfield testnet create कर रहे हैं जो लॉन्च होने जा रहा है और कुछ ही महीनों के अंदर आप सभी को ये सब चीज़ें देखने को मिलने वाली है। एंड गाइस जैसा कि आप सभी को पता है 8 तारीख के बाद आपको सारी चीज़ें देखने को मिलने वाली है एज अ core डायो के साथ, और उसके साथ साथ गाइज यहाँ पे एज अ विड्रॉल्स भी और बाकी सब चीज़ें भी स्टार्ट हो जाएंगी। एंड बात करें नेक्स्ट update की जो कि एन एफ टीज़ को लेके है, जो कि Midas N F T presale launch pad को लेके है, जहाँ पे आप सभी को as a presale launch pad में एन एफ टीज़ बाय करने का मौका मिलेगा। और इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट बताई गई है जिसको एज अ इंटरेस्ट हो, जिसको पता हो एक्चुअली कि कौन सी मेरे लिए बेस्ट है, उसी एज अ एन एफ टीज़ को आप इजीली बाय करें, ठीक है। सो ये ओपन हो चुका है जहां पे बेसिकली बताया जा रहा है जो मार्केट प्लेस के अंदर जो एन एफ टीज़ आएंगी तो यहाँ पे as a non fungible tokens होंगे और उसके साथ इसकी जो प्री सेल है वो आपको देखने को मिलेगी। और इस चीज़ को लेके एज अ 25 जनवरी को update आ चुका था जो कि ट्विटर हैंडल पे। और उसके साथ साथ हम बताएं यहाँ पे तो आप सभी को एज अ अनाउंसमेंट के थ्रू कोई भी आप डिपॉजिट करते हो तो आपको मान लो चाहिए वापस रिफ़ंड, तो आपका यहाँ पे फुल्ली रिफ़ंड मिल जाएगा, जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है, जो कि बायर्स के लिए एक पोटेंशियल देता है कि अगर नहीं चाहिए तो वहाँ पे वो प्रॉपर अपना रिफ़ंड ले सकते हैं, ठीक है। और इस चीज़ को बीएससी न्यूज़ ने कवर करते हुए बताया है कि while Midas will take several measures to keep the platform secure. और यहाँ पे सिक्योरिटीज़ की बात की जा रही है और एक एडवाइस किया है जिसमें बताया गया है डू योर ऑन रिसर्च, अपने बिहाफ पे आप देखो कौन सी एज अ एन एफ टी आप सभी के लिए बेस्ट है for a investment purpose, then आप उसके अंदर एज अ जा सकते हो, ठीक है। सो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही था। आई होप आप सभी को अच्छी लगी होगी एंड अभी तक बने हुए तो प्लीज़ गाइस एक लाइक कर देना एंड चैनल पे नए हो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।